नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं ANGEL TECH ANALYSIS. तो बात करेंगे आज Nifty Fifty के बारे में और Nifty Fifty में जितने भी स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उन सब की हम एनालिसिस करेंगे। उसमें प्रॉपर लॉजिक के साथ यहाँ पर हम एनालिसिस करने वाले हैं। इसमें देखने वाले हैं कौन से सपोर्ट और रेजिस्टेंस इंपॉर्टेंट है जो कल के इंट्राडे में जो है काम कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं Nifty Fifty इंडेक्स की एनालिसिस। तो उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो यहाँ पर देखिए, जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले बैंक निफ्टी की एनालिसिस करी थी और वहां पर हमने देखा था कि चार दिनों से कंटिन्यू एक जो है डोजी टाइप की कैंडल जो है कंटिन्यू बनती जा रही है। तो यहाँ पर भी आज निफ्टी ने भी जो यहाँ पर कैंडल बनाई हुई है वो सेम देखिए यहाँ पर निफ्टी में सेम चल रहा है कि चार दिनों से कंटिन्यू ये जो डोजी टाइप की कैंडलें हैं या फिर हम हैमर कह दें या छोटा सा, तो उस टाइप की कैंडलें जो यहाँ पर अभी कंटिन्यू बन रही हैं। अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखें तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसका हाई कंटिन्यू एक सेम ही लगता जा रहा है, जो कि मतलब चार दिनों से पांच दिनों से हाई मतलब ये क्रॉस नहीं कर पा रहा है। और नीचे की तरफ भी अगर हम देखें तो नीचे की तरफ भी जो है एक रेंज बन चुकी है, समझ लीजिए। अब ऊपर की जो रेंज है वो रेंज है देखिए तेरह हजार छह सौ की और नीचे की जो रेंज है वो है तेरह हजार चार सौ की। तो यहाँ पर देखिए बैंक निफ्टी जो है यहाँ पर दो सौ पॉइंट्स के रेंज में यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। आप जिस तरफ भी निफ्टी इसको ब्रेकआउट करेगा, ये रेंज जहां भी ब्रेक होगी, चाहे ऊपर की तरफ ब्रेक हो चाहे नीचे की तरफ ब्रेक डाउन हो, तो पहला टारगेट हमारा दो सौ पॉइंट्स का होने वाला है और दूसरा पॉइंट जो है हमारा चार सौ पॉइंट का होगा। तो चलिए इसकी हम एनालिसिस करते हैं कि आज जो है दिन में क्या हुआ, इंट्राडे में किस तरह से लेवल्स यहाँ पर काम किए, जो मैंने आपको कल वीडियो बना के दी थी उसको जो है मतलब हम एनालिसिस करने वाले हैं आज। तो चलिए हमने यहाँ पर फाइनली पांच मिनट का चार्ट लगा लिया है और पांच मिनट के चार्ट में देखिए स्टार्टिंग देखिए यहाँ पर जो गैप डाउन हुआ था, गैप डाउन यहाँ पर कोई बहुत बड़ा गैप डाउन नहीं था, छोटा सा गैप डाउन यहाँ पर ओपन हुआ था। और ओपन होने के बाद देखिए जैसा बैंक निफ्टी कंटिन्यू नीचे की तरफ जो है निकला था उसी तरह ये भी जो है कंटिन्यू नीचे की तरफ ही गया। तो यहाँ पर देखिए पहले मैं आपको पंद्रह मिनट का चार्ट लगाकर आपको मैं यहाँ पर पहले सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। देखिए कल हमने जो एनालिसिस करी थी आपको याद होगा, ये जो कर्सर जहाँ पर आप मेरा देख रहे हैं, कल भी मैं यही बात कह रहा था कि जहां पर आप मेरा कर्सर देख रहे हैं देखिए, तो ये मैंने यहाँ से आपको एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस के मैंने लेवल बताया था कि ये हमारे लिए एक सपोर्ट और एक रेजिस्टेंस का काम कर सकता है, ठीक है। और फाइनली उसके बाद देखिए दूसरा हमने जो निकाला था अपना सपोर्ट और रेजिस्टेंस, वो हमारा देखिए ये था इस लेवल के आसपास, तो हमने इसको भी जो है देखिए अब ड्रॉ कर लिया है, ठीक है। अब हम चलेंगे पांच मिनट के चार्ट में और पांच मिनट के चार्ट में देखेंगे क्या हमारे सपोर्ट और रेजिस्टेंस ने काम किया या नहीं किया। तो फाइनली देखिए यहां से जब पांच मिनट की कैंडल हमने लगा ली है और यहां पर कंटिन्यू जब ओपनिंग हुई थी, ओपनिंग के बाद यहां पर कंटिन्यू नीचे की तरफ जो है निफ्टी का मूव था। देखिए वो मूव क्यों था, यहाँ पर देखिए एक ट्रेंड लाइन थी, ट्रेंड लाइन कल मैंने आपको ड्रॉ करके बताई थी कि ट्रेंड लाइन से बाउंस बैक हो सकता है। फाइनली यहाँ पर देखिए कुछ यहाँ पर एक आधी ग्रीन कैंडल बनी थी, बट यहाँ पर देखिए कोई कंफर्मेशन नहीं मिलेगी यहाँ से मतलब बाउंस बैक होने वाला है, ऐसा यहाँ पर कोई आपको सिनेरियो दिख नहीं रहा है कि यहाँ से मतलब कुछ बाउंस बैक हो सकता है। फाइनली देखिए अगले ही कैंडल यहाँ पर ब्रेकआउट कर दिया, ब्रेकडाउन कर दिया। ब्रेकडाउन करने के बाद इस सपोर्ट के पास आसपास आया जो हमने पहले ड्रॉ किया था। यहाँ पर भी कोई ऐसा कंफर्मेशन नहीं मिला कि हम यहाँ पर बाइंग के लिए जा सकते हैं, ना कोई डोजी कैंडल, ना कोई हैमर कैंडल, ना ऐसा कोई कंफर्मेशन हमको दिखा ही नहीं यहाँ पर। उसके बाद फाइनली देखिए यहाँ पर जो है देखिए हमको यहाँ पर कंफर्मेशन दिखा है, जो हमने उसके नीचे का सपोर्ट ड्रॉ किया था। यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर कंटिन्यू के हैमर कैंडल भी दिखी है, हैमर कैंडल के बाद यहाँ पर एक एंगल्फिंग कैंडल भी आपको दिखी है। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि जो कंटिन्यू लोअर लो लग रहा था तो प्रीवियस इसका जो लोअर हाई है वो लोअर हाई भी यहाँ पर देखिए क्रॉस हुआ है। इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पर नीचे करूँ तो देखिए प्रीवियस जो है लोअर हाई ये भी यहाँ पर क्रॉस हुआ है। और इसके बाद देखिए मैंने आप लोगों को टेलीग्राम चैनल में एक पोस्ट करके बताया था, चार्ट पोस्ट किया था और चार्ट में मैंने आपको कुछ इस तरह का फिगर दिया था। मैं ये पिछले ट्रेंड लाइन ड्रॉ डिलीट करता हूं और आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करूंगा। देखिए मैंने जो है टेलीग्राम चैनल में आपको मैंने इस तरह का एक चार्ट पोस्ट किया था और यहाँ पर एक एरो का निशान बनाकर बताया था। देखिए ये एरो सिर्फ ऊपर की तरफ था, नीचे की तरफ एरो कोई नहीं था। मीन्स कहने का मतलब ये था कि अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करता है तो यहाँ पर हम जो है लॉन्ग की एंट्री बनाने वाले हैं, यहाँ पर कॉल बाय करने वाले हैं। फाइनली यहाँ पर देखिए जब यहाँ पर ये ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट होने के बाद देखिए कितना जबरदस्त यहाँ पर चला। अगर हम यहाँ पर देखें तो हमको देखिए तेरह हजार चार सौ साठ के आसपास से तेरह हजार पांच सौ नब्बे के आसपास तक हम गए। देखिए हम यहाँ पर एक सौ तीस पॉइंट्स की मूव हमने यहाँ पर ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट होने के बाद देखी। टेलीग्राम चैनल में जिसने भी ये चार्ट देखकर अगर ट्रेड लिया होगा तो उम्मीद करता हूँ उन्होंने बहुत अच्छा पैसा बनाया होगा। और अगर देखिए आपने अभी हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां पर देखिए मैं अपने ट्रेडिंग आइडिया शेयर करते रहता हूं। वहां पर इंट्राडे में मैं कंटिन्यू बैंक निफ्टी की चार्ट, निफ्टी के chart, support, resistance, trend line, breakout, breakdown जो भी होता है वहां पर मार्केट में जो भी चल रहा होता है वो सारी चीजें मैं शेयर करता हूं और मैं खुद कौन से ट्रेड लेने जा रहा हूं वो सारी चीजें मैं वहां पर बताता हूं। अब देखिए हमको निफ्टी में कल क्या करना है वो चीज इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में बात करेंगे। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो यहाँ पर देखिए कंटिन्यू एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर बन रही है और निफ्टी जो है यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन में काम कर रहा है। अब मैं इस ट्रेंड लाइन को डिलीट करता हूं पिछली वाली। अब हम अगले दिन की हम जो है एनालिसिस करने के लिए यहाँ पर आ रहे हैं। तो चलिए मैं आप पंद्रह मिनट के चार्ट में हम चलते हैं और पंद्रह मिनट के चार्ट में हम इसकी एनालिसिस करेंगे। तो देखिए अब मैंने यहाँ पर पंद्रह मिनट का चार्ट लगा लिया है और ये प्रीवियस लेवल्स ये सब जो है मैं डिलीट कर देता हूँ। अब देखिए हमको यहाँ पर क्या है, अब हमारे लिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट तेरह हजार छह सौ का लेवल है। अगर यहाँ पर देखिए गैप अप ओपनिंग हो जाती है और तेरह हजार छह सौ बीस पच्चीस के आसपास कहीं ओपनिंग होती है तो उसके बाद अगर एक पांच मिनट की ग्रीन कैंडल का हमको वेट करना है और उस कैंडल का स्टॉप लॉस लगाकर अगर मार्केट ऊपर की तरफ निकलती है तो कैंडल का स्टॉप लॉस लगाकर हम ऊपर की तरफ लॉन्ग कर सकते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पर अगर मान लीजिए फ्लैट ओपनिंग होती है, फ्लैट ओपनिंग होने के बाद कहीं अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो जाती है तो ट्रेंड लाइन ब्रेक होने के बाद हमारा जो है टारगेट यहाँ पर तेरह हजार चार सौ नब्बे के आसपास का रहेगा। उसके बाद देखिए अगर मान लीजिए यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है और एक बड़ा गैप डाउन हो जाता है, मान लीजिए आप समझ लीजिए पचास साठ सत्तर अस्सी के आसपास का गैप डाउन हो जाता है और कहीं आपको निफ्टी इस लेवल के आसपास मिलती है तेरह हजार चार सौ पचास के आसपास, तो यहाँ पर एक कैंडल कंफर्मेशन या डाटा एनालिसिस कंफर्मेशन या अपने टेक्निकल कंफर्मेशन के बाद आप जो है यहाँ से लॉन्ग कर सकते हैं। अदरवाइज ये जो लेवल आपको यहाँ पर दिख रहा है इस लेवल के पास भी आप लॉन्ग कर सकते हैं। अगर देखिए यहाँ पर हम ध्यान दें तो यहाँ पर जब आपको निफ्टी मिलेगी तो यहाँ पर एक डबल बॉटम पैटर्न बन रहा होगा और उसके बाद अगर यहाँ पर भी आपको अगर निफ्टी मिलेगी तो यहाँ पर ट्रिपल बॉटम पैटर्न बन रहा होगा। तो यहाँ पर कैंडल अपने कंफर्मेशन के हिसाब से आप लॉन्ग कर लीजिएगा। बाकी मैं आप लोगों को टेलीग्राम चैनल में अपडेट करता रहूंगा, तो उस चार्ट को देखकर आप अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं हम निफ्टी में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उनके बारे में। जो हमने स्टॉक्स कल दिए थे वो उसने किस तरह से मूवमेंट करी। तो ये देखिए, अब हमने यहाँ पर अडानी पोर्ट का चार्ट खोल लिया और मैंने आपको बताया था कि जब तक ये रेंज ब्रेक नहीं होता तब तक हम जो है इसमें ट्रेड करने वाले नहीं है। फाइनली देखिए आज यहाँ पर रेंज ब्रेकआउट हो चुका है और यहाँ पर कल हम जो है चार सौ पचहत्तर के ऊपर लॉन्ग कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा एशियन पेंट्स। तो एशियन पेंट्स के देखिए जो ऊपर का हर्डल है वो पच्चीस सौ पचपन रुपये है। जब तक पच्चीस सौ पचपन रुपये ऊपर की तरफ नहीं निकालता तब तक यहाँ पर हम ट्रैप नहीं होंगे। तो पच्चीस सौ पचपन के ऊपर अगर निकलता है तो यहाँ पर आप पचपन सौ अस्सी और छब्बीस सौ रुपये के टारगेट के लिए यहाँ पर लॉन्ग कर सकते हैं। एक्सिस बैंक मैंने बैंकिंग की वीडियो मैंने बना दी है, आप जाकर देख लीजिएगा। बजाज ऑटो, तो बजाज ऑटो यहाँ पर देखिए कंटिन्यू ब्रेकआउट के बाद ये जो रेजिस्टेंस लेवल था ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर कंटिन्यू ऊपर अभी सस्टेन कर रहा है, मींस यहाँ पर रीटेस्ट हो रहा है। तो फाइनली देखिए अब हम इसको ट्रेड करने वाले हैं, कम से कम ये तैंतीस सौ चालीस के ऊपर निकलेगा तब हम इसको ट्रेडिंग के लिए देखेंगे। बजाज फाइनेंस जबरदस्त मूव आज देखने को मिली है बजाज फाइनेंस में। देखिए मैंने आपको यहाँ पर जो बताया था, जो लेवल मैंने आपको यहाँ पर दिया हुआ था वो दिया था उनचास सौ पचास रुपए का, और आपको क्लियर कट यहाँ पर बताया था कि उनचास सौ पचास रुपए के ऊपर अगर पांच मिनट की कैंडल क्लोज होती है तो आप यहाँ पर लॉन्ग कर सकते हैं। फाइनली देखिए अगर आपने यहाँ पर ट्रेडिंग की होगी तो यहाँ पर देखिए उनचास सौ पचास से सीधा इक्यावन सौ पचास मीन्स यहाँ पर दो सौ रुपए की मूवमेंट यहाँ पर हमको देखने को मिली है हमारा लेवल क्रॉस होने के बाद। जहां से इसने ओपनिंग की है वहां से नहीं, जहां से हमारा लेवल क्रॉस हुआ है उनचास सौ पचास हमारा लेवल था। उनचास सौ पचास क्रॉस होने के बाद देखिए इक्यावन सौ पचास का हाई लगा है। यहाँ पर देखिए दो सौ पॉइंट्स यहाँ पर मूव हुई है। और फाइनली अगर यहाँ पर आप कल ट्रेड करना चाहते हैं तो इक्यावन सौ पच्चीस रुपए के ऊपर आपने यहाँ पर ट्रेडिंग कर सकते हैं। देखिए स्टॉप लॉस छोटे छोटा रखिएगा, यहाँ पर कोई भी पिछला स्विंग लो आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं और टारगेट के लिए देखिए आपने स्टॉप लॉस को कंटिन्यू ट्रेल करना सीखिए। नेक्स्ट हमारा Bajaj Finserv, same like Bajaj Finance. देखिए यहाँ पर भी ब्रेकआउट हो चुका है। अब यहाँ पर अगर आप पोजीशन बनाना चाहते हैं तो पोजीशन भी बना सकते हैं और यहाँ पर अगर इंट्राडे ट्रेड करना चाहते हैं तो आप नाइन्टी थ्री हंड्रेड के ऊपर कल जो इसमें इंट्राडे के ट्रेड बना सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा बी पी सी एल। तो बी पी सी एल में अभी ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट होने दीजिए। इस ब्रेकआउट होने के बाद हम यहाँ पर अपनी एंट्री के लिए देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा देखिए भारती एयरटेल। तो भारती एयरटेल देखिए फाइनली यहाँ पर देखिए एक ट्रेंड लाइन ऊपर से आ रही थी, ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ। ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट होने के बाद उनको हम हमारे को ऊपर एक रेजिस्टेंस मिल रहा था चार सौ पंचानवे के लेवल के आसपास। तो फाइनली चार सौ पंचानवे लेवल का भी ब्रेकआउट हुआ। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर रीटेस्ट हो रहा है रेजिस्टेंस ब्रेक होने के बाद। अब हम यहाँ पर देखिए कंटिन्यू पाँच छह दिनों से यहाँ पर कंटिन्यू सस्टेन कर रहे हैं। अब हम यहाँ पर अगर पाँच सौ दस के ऊपर क्लोज करते हैं तो हम यहाँ पर जो है पाँच सौ बीस और पाँच सौ तीस के टारगेट के लिए इंट्राडे में ट्रेड हम ले सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा ब्रिटानिया। तो ब्रिटानिया देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए जो ऊपर से मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ की हुई है, सबसे पहले इसका ब्रेकआउट हुआ। इसका ब्रेकआउट होने के बाद ये जो नीचे से हमने चैनल जो ड्रॉ किया हुआ है, इस इस चैनल को मैं थोड़ा एक्यूरेट कर देता हूँ, तो इसका ब्रेकआउट हुआ। अब यहाँ पर देखिए इसका जो हर्डल है वो सैंतीस सौ नब्बे के आसपास, सॉरी थर्टी एट हंड्रेड के आसपास इसका एक हर्डल है।
अब एक बार इसको अड़तीस सौ का लेवल निकालने दीजिए, क्लोजिंग ऊपर आने दीजिए, तब हम इसको जो है ट्रेडिंग के लिए देखेंगे। अदरवाइज इसमें जो कहीं बीच में ट्रेड करके आप ट्रैप मत होना इसमें। नेक्स्ट है हमारा सिप्ला। तो सिप्ला भी देखिए अभी रेजिस्टेंस लेवल के आसपास अपने ट्रेड कर रहा है। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो यहाँ पर एक छोटा सा इसका रेजिस्टेंस है। तो फाइनली इसको देखिए अगर यहाँ पर कंफर्म ट्रेड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप आठ सौ बीस का लेवल के ऊपर एक बार क्लोजिंग आने दीजिए। आठ सौ बीस के ऊपर लेवल के जब क्लोजिंग आ जाएगी तो उसके बाद हम वहां पर जो है बाइंग के लिए देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा कोल इंडिया। तो कोल इंडिया हमारे देखिए कल मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एक छोटा सा हर्डल है, यहाँ पर थोड़ा सा रेजिस्टेंस ले सकता है। और फाइनली अगर हम यहाँ पर देखें तो बहुत अच्छी एक बहुत जबरदस्त कैंडल यहाँ पर बनी हुई है, इसको हम कहते हैं इनसाइड कैंडल। और ये हमारी एक स्ट्रेटेजी भी है, इनसाइड कैंडल स्ट्रेटेजी। अब देखिए यहाँ पर कल जो ब्रेकआउट होगा वो सुपर ब्रेकआउट होगा, तो कोल इंडिया पर नजर बनाकर रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा डिविस लैब। तो डिविस लैब देखिए जो एक रेंज था, रेंज का ब्रेकआउट कल इसने फाइनली थोड़ा सा हल्का सा दिया था, बट यहाँ पर अभी कंफर्मेशन नहीं हुई है इसकी। अब जब तक ये देखिए जो इसका लो लगा हुआ है प्रीवियस डे के कैंडल का, वो पैंतीस सौ अस्सी का लेवल जब तक नीचे की तरफ क्रॉस नहीं करता है तब तक इसमें अभी जो है शॉर्ट की पोजीशन मत बनाइएगा। नेक्स्ट है हमारा डॉक्टर रेड्डी। तो डॉक्टर रेड्डी को अभी लेवल क्रॉस करने दीजिए इक्यावन सौ बीस का, इसके बाद हम इसमें लॉन्ग के लिए जाएंगे। टारगेट यहाँ पर पचपन सौ रुपए का है। नेक्स्ट है हमारा आयशर मोटर। आयशर मोटर ने कल देख परसों ब्रेकआउट दिया था। ब्रेकआउट होने के बाद आपको कल मैंने सेलिंग के लिए बताया था, तो ये देखिए बहुत अच्छी यहाँ पर सेलिंग की कैंडल भी बनी। और फाइनली यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर बाउंस बैक हुआ है वो देखिए यहाँ पर एक जो कैंडल बनी हुई है, इस कैंडल के इस पास जो है बाउंस बैक हुआ है। अगर ये दोबारा देखिए इस कैंडल का लो ब्रेक करता है, मीन्स तेईस सौ नब्बे के नीचे अगर ट्रेडिंग करता है तो हम यहाँ पर जो है बाईस सौ नब्बे रुपए के लिए जा सकते हैं, मीन्स यहाँ से जो है नब्बे रुपए के टारगेट के लिए जा सकते हैं। अदरवाइज अब इसमें हम जो है बाइंग के लिए देखेंगे पच्चीस सौ साठ रुपए के ऊपर। नेक्स्ट है हमारा गेल। तो गेल भी देखिए यहाँ पर कंटिन्यू एक ब्रेकआउट के बाद अब देखिए ये जो सपोर्ट था, रेजिस्टेंस था, वो सपोर्ट का काम कर रहा है। ये देखिए रेजिस्टेंस था, सपोर्ट का काम कर रहा है। अब यहाँ से मे बी कल कोई डोजी कैंडल बने या फिर कल यहाँ से जो है एक बूम यहाँ से हो सकता है। नेक्स्ट है हमारा एच सी एल टेक। तो एच सी एल टेक देखिए अभी कंटिन्यू मतलब ये जो है अपने किसी छोटे छोटे हर्डल है इसके पास यहाँ पर अभी अभी इसमें जो है आप इसमें ट्रेडिंग करने को रहने दीजिए। अभी यहाँ पर मैं ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, इसको अगर ब्रेक करता है तो आप आठ सौ सात रुपये के लिए नीचे की ओर जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा H D F C bank. तो बैंकिंग की वीडियो बना दी है, बैंकिंग की वीडियो देख लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा हीरो मोटोकॉर्प। तो हीरो मोटोकॉर्प देखिए अपने ट्रेंड लाइन के आसपास कहीं ये सपोर्ट लेकर ट्रेडिंग कर रहा है। मे बी यहाँ से कल एक बाउंस बैक हो सकता है, इकतीस सौ बीस के ऊपर निकलता है तो आप यहाँ पर जो है इकतीस सौ पचास और जो है इकतीस सौ अस्सी और बत्तीस सौ दस के लिए यहाँ पर जो है लॉन्ग जा सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए हमारा हिंडाल्को। तो हिंडाल्को के लिए देखिए अभी यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस जो है दो सौ पचपन रुपए का है, दो सौ पचपन रुपए का रेजिस्टेंस यहाँ पर निकालने दीजिए, उसके बाद हम जो है इसको यहाँ पर देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा हिंदुस्तान यूनिलीवर। हिंदुस्तान यूनिलीवर को देखिए कल मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर पाँच छह दिन से कंटिन्यू तेजी हो रही है और यहाँ पर जो है इसको रिटेस्ट होने दीजिए। रिटेस्ट होने के बाद आपको कहीं यहाँ पर नीचे इस यहाँ मिलता है बाईस सौ बीस के आसपास मिलता है, तब हम यहाँ पर पोजीशन बनाने के लिए देखेंगे, अदरवाइज अभी हम इसमें कुछ नहीं कर रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा आई सी आई सी आई बैंक। तो बैंकिंग की वीडियो बनाई हुई है, उसमें उसको जाके देख लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा I T C. तो I T C देखिए यहाँ पर जो ट्रेंड लाइन मैंने आपको ड्रॉ करके दिखाई हुई है, फाइनली इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो चुका है। ब्रेकआउट होने के बाद देखिए अभी रीटेस्ट करने के लिए नीचे की तरफ आ रहा है, तो मे भी कल यहाँ से देखिए ये दो सौ दस के आसपास से कल रिवर्स हो सकता है।
तो यहाँ पर जो है नजर बनाकर रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा आई ओ सी। तो आई ओ सी देखिए कल हमको एक यहाँ पर ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट देने के बाद आज जो कैंडल बनी है उसको हम कह सकते हैं इनसाइड कैंडल भी नहीं है, बट मतलब एक हैमर कैंडल टाइप की है। अब यहाँ पर अगर आप एंट्री बनाना चाहते हैं तो सत्तानवे के ऊपर जो है एंट्री बना सकते हैं, अट्ठानवे, निन्यानवे और एक सौ हमारे इंट्राडे के टारगेट होंगे। नेक्स्ट है हमारा इन्फोसिस। तो इन्फोसिस देखिए अभी एक असेंडिंग ट्रायंगल चैनल पैटर्न के बीच में फंसा हुआ है। अब जब तक ये ब्रेकआउट नहीं करता है, या तो ब्रेकआउट कर दे या फिर ब्रेक डाउन कर दे, या तो ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके नीचे की तरफ आए या फिर ये इस हर्डल को ग्यारह सौ पचासी के हर्डल को ब्रेकआउट करके ऊपर की तरफ जाए, हम इसमें तब ट्रेडिंग के लिए देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा J S W steel, sorry next J S W steel है। तो जे एस डब्ल्यू स्टील देखिए यहाँ पर कंटिन्यू मैं आपको बता रहा था, देखिए ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर रिटेस्ट कर रहा था। अब यहाँ पर फाइनली कैंडल्स ने बहुत अच्छी बनाई हुई है। कल यहाँ पर आप जो है तीन सौ अड़सठ रुपए के ऊपर जो है लॉन्ग जा सकते हैं, तीन सौ बहत्तर और तीन सौ पचहत्तर हमारे कल के टारगेट होने वाले हैं। नेक्स्ट है हमारा M N M. M N M भी देखिए यहाँ पर रिटेस्ट करने के बाद आज फाइनली इसने जो है हैमर कैंडल बना दिया है, तो यहाँ पर कल आप जो है लॉन्ग के लिए जा सकते हैं सात सौ बीस रुपए के ऊपर। नेक्स्ट है हमारा मारुति। तो मारुति देखिए ब्रेकआउट यहाँ पर देखिए एक हर्डल था इसका तिहत्तर सौ बीस रुपए का, और तिहत्तर सौ बीस रुपए के ऊपर देखिए ब्रेकआउट दिया, बहुत जबरदस्त ब्रेकआउट दिया था। अब यहाँ पर देखिए आठ से दस दिन हो चुके हैं जहाँ पर मतलब कंटिन्यू सस्टेन कर रहा है। अब इसके लिए एक ऊपर एक और हर्डल है यहाँ पर जो है सेवन नाइन फाइव जीरो या फिर हम कह सकते हैं एट एट थाउजेंड रुपीज का। अब जब तक ये एट थाउजेंड का लेवल ब्रेक नहीं करता है तब तक इसको जो है लॉन्ग मत करिएगा, अदरवाइज यहाँ पर एक छोटे से करेक्शन के लिए जा सकते हैं। छिहत्तर सौ पचास रुपए के नीचे अगर क्लोज करता है तो यहाँ पर जो है इंट्राडे में शॉर्ट का ट्रेड बना सकते हैं, बट वहां पर कंफर्मेशन के साथ ही ट्रेड करिएगा। नेक्स्ट है हमारा देखिए नेस्ले। तो नेस्ले ने भी देखिए ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट के बाद आज जो है रिटेस्ट करने के लिए आया है। मे बी यहाँ पर अगर आपको अठारह हज़ार पचास के आसपास एंट्री मिलती है तो आप यहाँ पर एंट्री लीजिएगा, because देखिए जब जब इस ट्रेंड लाइन के पास आ रहा है तब तब यहाँ से बाउंस बैक हो रहा है। या तो वेट करिए इस ट्रेंड लाइन के आसपास अगर मिलता है तो एक बेस्ट एंट्री होगी, because trend line के पास आने के बाद यहाँ से जो है बाउंस बैक होने के काफी ज्यादा चांस है। नेक्स्ट है हमारे देखिए पावर पावर ग्रिड। तो पावर ग्रिड देखिए मैं इन, इन स्टॉक में मैं ट्रेड नहीं करता हूं, सो इसकी एनालिसिस भी नहीं करनी करूंगा। अब देखिए रिलायंस, तो देखिए रिलायंस मैंने आपको बताया कि अब ये ट्रेंड लाइन ही इसके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक ये ट्रेंड लाइन के ऊपर है तब तक ये बुलिश है, जैसे ही ट्रेंड लाइन को ब्रेक करेगा तो यहाँ पर हम जो है उन्नीस सौ और अठारह सौ पचास के लेवल जो है बहुत जल्दी देखने वाले हैं। नेक्स्ट है हमारा श्री सीमेंट। तो श्री सीमेंट ने भी देखिए जैसा मैं कल आपको बता रहा था कि एक सपोर्ट है और सपोर्ट के आसपास देखिए बार बार यहाँ से सपोर्ट लेकर बाउंस बैक हो रहा है। और यहाँ पर देखिए मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एक डोजी कैंडल बनी है और दूसरी एक और यहाँ पर देखिए दूसरी कैंडल भी यहाँ पर जो है मतलब इसको हम कह सकते हैं मे बी हैंगिंग मैन भी कह सकते हैं या फिर आप जो है कि हैमर टाइप भी कह सकते हैं, उल्टा हैमर कह सकते हैं। मतलब इस तरह की कैंडलें जब अब सपोर्ट पर बनती हैं तो सपोर्ट पर बनने के बाद यहाँ से जो है एक बाउंस बैक होने के चांस होते हैं। कल मैंने आपको ये चीज बताई थी और फाइनली देखिए यहाँ पर बाउंस बैक हुआ है। अगर यहाँ पर आप एंट्री बनाना चाहते हैं तो चौबीस हजार तीन सौ तीस के ऊपर आप जो है यहाँ पर इंट्राडे का ट्रेड ले सकते हैं। चौबीस हजार छह सौ पचास रुपए यहाँ पर जो है आपका टारगेट होगा।
नेक्स्ट है हमारा देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो इसकी वीडियो मैंने बना दी है बैंकिंग की। सन फार्मा, सन फार्मा को देखिए अब यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि इसको पाँच सौ पचासी का लेवल क्रॉस करने दीजिए। इंट्राडे में हम पाँच सौ पचासी के ऊपर हम यहाँ जो है ट्रेड करेंगे। नेक्स्ट है हमारा टी सी एस, तो टी सी एस अभी एक रेंज में ही घूम रहा है, अभी इसको जाने दीजिए। नेक्स्ट है हमारा टाटा मोटर्स, तो टाटा मोटर्स ने फाइनली देखिए यहाँ पर जो रेजिस्टेंस था वही सपोर्ट के रूप में काम कर रहा था, सपोर्ट के आसपास देखिए घूम रहा था कंटिन्यू से काफी दिनों से, और फाइनली यहाँ पर जो इसने कैंडल बनाई है, हैमर कैंडल बनाई है, अब इसको जो है हम लॉन्ग करेंगे एक सौ अस्सी रुपये के ऊपर, एक सौ अस्सी रुपये आने का भी वेट करिए। नेक्स्ट है टाटा स्टील, तो टाटा स्टील में भी देखिए आज ब्रेकआउट हो गया है। ये देखिए कितना अच्छा यहाँ पर जबरदस्त ब्रेकआउट हुआ है। अगर यहाँ पर वॉल्यूम देखें तो वॉल्यूम ने यहाँ पर सपोर्ट नहीं किया है। अगर यहाँ पर वॉल्यूम सपोर्ट कर देता तो हम जो है मतलब क्लियर कट यहाँ पर ट्रेड आज ले सकते थे, बट यहाँ पर आप जो अगर ट्रेड लेना चाहते हैं यहाँ पर तो आप जो है छह सौ चालीस रुपये के ऊपर यहाँ पर ट्रेड बना सकते हैं। छह सौ पैंतालीस, छह सौ पचास और छह सौ साठ रुपये हमारा इंट्राडे के टारगेट होंगे। नेक्स्ट हमारा टाइटन, तो टाइटन को मैंने आपको देखिए यहाँ पर कल मैंने बताया था चौदह सौ साठ रुपये के ऊपर बाइंग करने के लिए बताया था। फाइनली जो यहाँ पर आज हाई लगा है चौदह सौ छिहत्तर का लगा है। अब आप जो है यहाँ पर चौदह सौ सत्तर रुपये के ऊपर यहाँ पर अपनी एंट्री बना सकते हैं और चौदह सौ पचासी और पंद्रह सौ यहाँ पर हमारे इंट्राडे के टारगेट होंगे। नेक्स्ट है हमारा यू पी एल, तो यू पी एल देखिए मैं आपको बताया था कि ये ट्रेंड लाइन इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यहीं से सपोर्ट लेकर बार बार बाउंस बैक कर रहा है। अब जब तक देखिए ये नहीं निकलता चार सौ साठ रुपये के ऊपर तब तक अभी इसमें कुछ मत करिए। मे बी शायद ये देखिए ये करेक्शन हो, करेक्शन के बाद शायद ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो जाए, ठीक है ना। तो अभी इसमें जो है पेशेंस रखिए, इसमें भी कुछ मत करिए, अदरवाइज यहाँ पे ट्रैप होने के चांसेस ज़्यादा हैं। नेक्स्ट है हमारा अल्ट्राटेक सीमेंट, तो यहाँ पर देखिए मैंने कल आपको एक चीज़ बताई थी कि ये जो ट्रेंड लाइन है, ट्रेंड लाइन के पास ही कंटिन्यू जो है सपोर्ट लेकर बाउंस बैक कर रहा है। और यहाँ पर देखिए फाइनली डोजी कैंडल के बाद एक हैमर कैंडल बनी थी और हैमर कैंडल के बाद आपको मैंने बताया था कि पाँच हज़ार सत्तर रुपये के ऊपर आप यहाँ पर एंट्री अगर बनाना चाहते हैं इंट्राडे में तो बना सकते हैं। फाइनली देखिए जो मैंने आपको टारगेट दिया था वो टारगेट मैंने फिफ्टी टू हंड्रेड का दिया था, तो यहाँ पर जो हाई लगा है फिफ्टी टू हंड्रेड थर्टी का लगा है। अब देखिए अब यहाँ पर जो है एक हाई यहाँ पर देखिए सेम हाई है, इन सभी कैंडलों के हाई लगभग सेम है। जो हाई है वो बावन सौ तीस से लेकर बावन सौ पचास के आसपास है। अब एक बार इसको बावन सौ पचास के ऊपर की क्लोजिंग आने दीजिए, बावन सौ पचास के ऊपर की क्लोजिंग इसको पचपन सौ और छह हज़ार तक लेकर जाएगी। नेक्स्ट है हमारा विप्रो, तो विप्रो में अभी कुछ नहीं करना है। अभी यहाँ पर मे बी कल यहाँ पर एक बाउंस बैक हो सकता है सपोर्ट के आसपास। देखिए यहाँ पर आज ग्रीन कैंडल बनाई है, अभी इसको छोड़िए, अभी कुछ मत करिए। मे बी यहाँ से कल ये अगर लो ब्रेक करता है, थ्री फोर्टी सेवन ब्रेक करता है तो यहाँ पर जो है ये थ्री थर्टी फाइव के लिए आ सकता है। चलिए अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल में आप जो है काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा, टेक्निकल एनालिसिस, चार्ट एनालिसिस, काफ़ी कुछ चीज़ें मैं वहां पर आप लोगों के लिए पोस्ट करता हूं। अगर आप सीखना चाहते हैं टेक्निकल एनालिसिस तो वहां पर जो है जाकर आप जो है लेवल ड्रॉ करना सीख सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल की वीडियो में। जय हिंद।